नमस्कार दोस्तों, मैं ओम प्रकाश प्रजापति। आज हम ले चल रहे हैं आंध्र प्रदेश की ओर। आंध्र प्रदेश में शरदीय नवरात्रि के अवसर पर माता के मंदिर में पाँच सौ सोलह करोड़ रुपए के नए नोटों से सजाया गया है। इन नोटों से अलग अलग तरीके से सुंदर फूल और माला बनाए गए हैं और माता की मूर्ति को भव्य रूप से सजाया गया है। नेल्लोर के वासवी कन्यका परमेश्वरी मंदिर में नवरात्रि दशहरा उत्सव के दौरान माता के धन लक्ष्मी रूप में पूजा के लिए पाँच करोड़ सोलह लाख रुपए के नई करेंसी नोटों से श्रृंगार किया गया। इसमें दस से दो हजार रुपये तक के नोट शामिल हैं। इसके अलावा सात किलो सोना और साठ किलो चांदी आभूषण भी पहनाए गए हैं। मंदिर में साल भर देवी के विभिन्न रूपों की पूजा होती है। मंदिर को सजाने के लिए सौ से अधिक स्वयंसेवकों ने दो हजार रुपये, पाँच सौ रुपये, दो सौ रुपये, सौ रुपये, पचास रुपये और दस रुपये मूल्य वर्ग के नोटों के साथ कई घंटों तक काम किया। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में नवरात्रि और दुर्गा पूजा के अवसर पर माता के मंदिरों को भव्य तरीके से सजाया जाता है। दोनों राज्यों में कन्यका परमेश्वरी देवी माँ की भक्ति में लोग रुपए, सोना, चांदी जैसे तरह तरह की चीजें चढ़ावे के तौर पर देते हैं। नवरात्रि के अवसर पर इन रुपयों से मंदिर को आकर्षक रूप से सजाया गया है। आयोजकों ने विभिन्न संप्रदायों और रंगों के करेंसी नोटों से बने ओरिगेमी फूलों की माला और गुलदस्ते से देवताओं को सजाया। विभिन्न रंगों की करेंसी नोटों से मंदिर की सुंदरता में चार चांद लगा दिए। मंदिर में कई जगहों पर आने वाले भक्तों को भी मंदिर आकर्षण कर रहा है। नेल्लोर शहरी विकास प्राधिकरण एन यू डी के अध्यक्ष और मंदिर समिति के सदस्य मुकल्ला द्वारका नाथ के अनुसार समिति ने हाल ही में ग्यारह करोड़ रुपए लागत से मंदिर के जीर्णोद्धार का काम पूरा किया है। उन्होंने कहा कि चूंकि मरम्मत कार्य में चार साल लग गए और पूरा होने के बाद ये पहला उत्सव है, इसलिए समिति ने नोटों के साथ देवताओं को सजाने का फैसला किया। समिति के सदस्यों और भक्तों ने करेंसी नोट एकत्रित किए और अनूठी सजावट के लिए कलाकारों की सेवाएं ली। मंदिर के अध्यक्ष चंद्रशेखर ने कहा कि सजावट में इस्तेमाल की गई नकदी सोना और चांदी की कीमत चार करोड़ रुपए है। तो दोस्तों, शरदीय नवरात्रों में माता के मंदिर को देखिए सोना, चांदी और रुपयों से सजाया गया है। ये Video आपको कैसा लगता है, हमें आपकी प्रतिक्रिया का इंतजार है। तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आप ये Video YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये Video देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।